नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल जीके ट्यूब में। आज हम भारत के भूगोल के अंतर्गत भारत की अवस्थिति एवं विस्तार को पढ़ने जा रहे हैं। जी हाँ, यह ऐसा टॉपिक है जिस पर आपने बहुत सारे लेक्चर देखे होंगे यूट्यूब के माध्यम से, परंतु कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी रही है, फलतः हमने पुनः आपके समक्ष उपस्थित हैं। आप देख रहे हैं यह पृथ्वी है। यह पृथ्वी में देखा जाए तो भारत की अवस्थिति कहाँ पर है, इस पर हम डिस्क्राइब करने वाले हैं। यहाँ पर संपूर्ण पृथ्वी सात महाद्वीप एवं चार महासागर से मिलकर बनी हुई है और हमारा जो एशिया महाद्वीप है, इस एशिया महाद्वीप में देखा जाए तो भारत की अवस्थिति आप देख रहे हैं यहाँ दक्षिण की ओर अवस्थित है और इस दक्षिण में अगर देखा जाए या जो भारत है चतुष्कोणीय आकार में अवस्थित है। अब इसमें देखा जाए तो एशिया महाद्वीप में भारत जो है भौगोलिक विशालता के कारण इसको उपमहाद्वीप भी कहा जाता है। सामान्यतः यह क्वेश्चन भी पूछा जाता है, भारत कहाँ पर अवस्थित है? भारत जो है उत्तरी गोलार्ध में अवस्थित है और उत्तरी गोलार्ध में दक्षिण एशिया के मध्य में अवस्थित है। जी हाँ, यह मध्य में अवस्थित है। क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए, भारत का भौतिक विस्तार भी देखा जाए तो क्षेत्रफल की दृष्टि से यह पूरा क्षेत्र यहाँ से स्टार्ट किया जाए तो यह पूरा दक्षिण से पूर्व से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण तक देखा जाए तो बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर पर अवस्थित है, जो दो दशमलव चार प्रतिशत होता है। किसका? विश्व के संपूर्ण क्षेत्रफल का। जी हाँ, और जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए इसको तो जनसंख्या की दृष्टि से यह दूसरा स्थान आता है, चीन के पश्चात दूसरा स्थान आता है। संपूर्ण विश्व की अगर 100 प्रतिशत जनसंख्या मान ली जाए तो भारत में 17.5 प्रतिशत जनसंख्या निवासरत है। और दूसरी दृष्टि से देखा जाए तो यहाँ क्षेत्रफल मात्र 2.4 प्रतिशत है और, और जबकि जनसंख्या यहाँ पर कितनी निवासरत है, 17.5 प्रतिशत निवासरत है। फलतः यहाँ जनाधिक्य की समस्या उपस्थित है भारत में। अब यहाँ पर क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए भारत, तो भारत यहाँ पर सातवें स्थान पर आता है। जी हाँ, सातवें स्थान पर। सबसे बड़ा अगर देखा जाए तो रूस है, तत्पश्चात कनाडा का नाम आता है, चीन, देन इसके बाद अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के बाद भारत का नाम आता है। आजकल एक नया क्वेश्चन पूछे जाने लगा है कि क्षेत्रफल के आकार पर भारत के पश्चात किस देश का नाम आता है, तो जी हाँ, उसके पश्चात अर्जेंटीना तथा कजाकिस्तान का नाम आता है। आइए हम देखें तो हमारा जो भारत है अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार के अंतर्गत विस्तृत है। अक्षांशीय अर्थात लैटिट्यूड की दृष्टि से देखा जाए तो आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसे कह, कहा जाता है इक्वेटर अर्थात भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा भी कहा जाता है। इस जीरो अंश से लेकर इसको पूरा विस्तार के रूप में थोड़ा सा वर्णन किया जाए तो इस जीरो से लेकर उत्तरी गोलार्ध को देखा जाए तो one two three four five six ऐसे काउंट किया जाए तो यहाँ तक कि नाइन्टी है। अर्थात अक्षांश रेखाएं जो लेटी हुई हैं, लेटीट्यूड भी कह सकते हैं, ऐसे भी याद कर सकते हैं, यह कितनी है, जीरो से लेकर उत्तरी गोलार्ध में नाइन्टी है। इसी प्रकार से जीरो से लेकर यहाँ दक्षिण में देखा जाए तो यहाँ भी नाइन्टी है। इस प्रकार से नाइन्टी प्लस नाइन्टी मिलाकर यह टोटल 180 हो जाती हैं। अब यहाँ पर देखा जाए लाइन ऑफ कैंसर अर्थात kark rekha को देखा जाए तो ये साढ़े तेईस अंश अक्षांश रेखा पर अवस्थित है। इसी प्रकार से दक्षिण में देखा जाए, कैप्रिकॉर्न को देखा जाए, मकर रेखा को देखा जाए तो यह भी साढ़े तेईस अंश अक्षांश पर, अर्थात यह बनाने का उद्देश्य अगर इसको समझा जाए तो मुख्य रूप से आप इसको इस दृष्टि से समझ सकते हैं कि सूर्य का जो उत्तरायण है वह इन अक्षांश के ऊपर कभी भी नहीं होता है। जी हाँ, यहाँ पर कभी भी नहीं होता, हमेशा यह अक्षांश के नीचे ही रहता है। इसी भाग में इस तेईस अंश के यहाँ से और ये तेईस अंश के दक्षिण की ओर भी सूर्योदय हमेशा यहाँ पर लंबवत ही चमकता है। फलतः यहाँ पर उष्णकटिबंधीय जलवायु भी पाई जाती है। इसके पश्चात हम देखें लॉन्गिट्यूड अर्थात देशांतर रेखाएं। देशांतर रेखाओं में इसी प्रकार से वर्णन किया गया है। यहाँ यह जीरो लाइन आप देख रहे हैं, इसके प्राइम मेरिडियन भी कहा जाता है। यह ग्रीनविच रेखा के नाम से भी जाना जाता है, जीएमटी भी कहा जाता है, आपने पढ़ा भी होगा। इस जीरो से लेकर यह अक्षांश, यह देशांतर रेखा जीरो से लेकर वन टू इस प्रकार से काउंट की जाए, इसके जस्ट विपरीत लाया जाए तो 180 है। इसी प्रकार से यह जो 180 है यहाँ तक जा रही है ये लाइन, इसी प्रकार से इस पश्चिम में दिया लिया जाए तो पश्चिम वाले भाग में दिया जाए तो 180, तो इस प्रकार से वह 180 प्लस 180 मिलाया जाए तो 360 के अंतर्गत आता है। इस प्रकार से देशांतर रेखाएं कितनी हैं, 360। अक्षांश रेखाओं का निर्धारण किस लिए किया गया है और देशांतर रेखाओं का निर्धारण क्यों किया गया है? देशांतर रेखाओं को समान समय के लिए उपयोग किया जाता है। यह बहुत बार पूछा भी गया है, देशांतर रेखाओं का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो जी हाँ, समय का निर्धारण करने के लिए देशांतर रेखाओं का प्रयोग किया जाता है। अब देशांतर रेखाएं जो है टाइम जोन के रूप में व्यवहृत किया जाता है। सर्वाधिक टाइम जोन विश्व में देखा जाए तो किसके हैं? रूस के हैं। भारत के कितने टाइम जोन है? भारत का एकमात्र टाइम जोन है वो साढ़े बयासी अंश देशांतर रेखा कहा जाता है। जी हाँ, और अक्षांश और देशांतर रेखाएं दोनों का प्रयोग होता अवस्थिति और विस्तार में। यह भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो अक्षांश रेखाएं किसी देश की अवस्थिति का निर्धारण करती हैं, वहीं देशांतर रेखाएं समय का निर्धारण करती हैं। अब हम जो बात कर रहे थे हमारी भारत की अवस्थिति एवं विस्तार, यहाँ पर देखा जाए तो भारत जो है इस भूमध्य रेखा अर्थात विषुवत रेखा के कहाँ पर है? उत्तर में है, जो हम मैंने प्रारंभ में ही बताया। इस उत्तर में अगर देखा जाए तो यहाँ से जो है ये आठ अंश चार डिग्री से अवस्थित दिखाया जा रहा है और यहाँ पर कहाँ पर है? उत्तरी गोलार्ध में पूर्वी भाग पर अवस्थित। तो भारतीय मानक समय रेखा की बात चल रही थी, यह भारतीय मानक समय रेखा है, जिसे यह जो रेखा है यह इलाहाबाद अर्थात वर्तमान नाम प्रयागराज के पास निकट नैनी से गुजरती है, साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर रेखा भी कहा जाता है। ध्यान रखें, पूर्वी देशांतर रेखा। और यह किस किस स्टेट से गुजरती है, इसमें देखा जाए तो उत्तर से दक्षिण की ओर देखा जाए तो सामान्यतः उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में सिंगरौली, तत्पश्चात यहाँ पर छत्तीसगढ़, देन उड़ीसा, इसके बाद आंध्र प्रदेश से। एक और दूसरी रेखा यहाँ पर देख रहे हैं, लाइन ऑफ कैंसर, आप जिसे आप kark rekha भी कहते हैं। यह kark rekha जो है आठ राज्यों से गुजरती है। यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है, यह कितने राज्यों से गुजरती है? यह आठ राज्यों से। अब आठ राज्यों को हम पश्चिम से पूर्व से देखें तो गुजरात, तत्पश्चात राजस्थान, इसके बाद मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, देन इसके बाद झारखंड, झारखंड के बाद यह पश्चिम बंगाल आप देख रहे हैं यहाँ पर, पश्चिम बंगाल के बाद यह त्रिपुरा है, त्रिपुरा के बाद यह मिजोरम। इस प्रकार से यह कितने राज्यों से गुजर रही है? यह आठ राज्यों से गुजर रही है। आठ राज्य जो हैं ये बहुत महत्वपूर्ण राज्य हैं, इनके भी कोडवर्ड बनाए गए हैं। कुछ स्मरणीय तथ्य आपके सामने यहाँ पर दिए गए हैं, आप इसको देख सकते हैं, यहाँ पर इसको राइट डाउन भी कर सकते हैं या स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं हमारे। और जिन्होंने भाइयों ने हमारे अभी तक के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ये यथाशीघ्र इसको सब्सक्राइब कर लें। मैं बात कर रहा था, यह भारतीय मानक समय रेखा है, इसकी स्थापना, यह क्वेश्चन तो जनरली नहीं आता है, परंतु आप इसको थोड़ा याद कर सकते हैं अगर जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं ना, 1884 को इसकी स्थापना हुई। और अभी मैंने जैसा कि वर्णन किया, यह प्रयागराज के नैनी से गुजरती है। आजकल यह इसका नाम इलाहाबाद का प्रयागराज हो गया है। ग्रीन मेरिडियन टाइम जो है यह साढ़े पाँच घंटे आगे है। एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन आजकल बन रहा है, वह यह है कि यह जो kark rekha है और यह भारत की, यह जो भारत की मानक समय रेखा है, यह कहाँ पर आपस में मिलती हैं? जी हाँ, यह मिलती कहाँ पर मिलती है? यह मिलती है छत्तीसगढ़ के सूरजपुर जिले में। यह भी क्वेश्चन आजकल पूछा जा रहा है। और भारत में वर्तमान में दो टाइम जोन की मांग की जा रही है। फिलहाल अभी तक के ये माथुर समिति को सिफारिश को लागू नहीं किया है, फलतः एक ही टाइम जोन है, वह यही है। यह स्टैंडर्ड लाइन के रूप में आप देख रहे हैं साढ़े बयासी देशांतर रेखा ही। जी हाँ, और एक क्वेश्चन एक आजकल पूछा जाता है कि गुजरात यह पश्चिम में है और जो पूर्व में जो अरुणाचल प्रदेश, इसके बीच में कितना अंतर है। अक्षांशीय विस्तार आपने देखा है, उसके अंतर्गत देखा जाए तो लगभग 29 लगभग देशांतर का अंतर है दोनों के बीच में, तो फलता जो 29 लगभग 30 मान सकते हैं, तो लगभग दो घंटे का अंतर आता है। फलता यहाँ पर अगर देखा जाए सुबह पाँच बजे अगर सूर्योदय हो रहा है अरुणाचल प्रदेश में, कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय अगर सुबह पाँच बजे हो रहा है तो लगभग आप घड़ी के अनुसार तो हमें यहाँ पर पाँच ही बजे लग रहा है, परंतु जो मौसम है उसके अनुसार यहाँ तीन बजता फलता है भारत में दो टाइम जोन की मांग की जा रही है। यहाँ पर बहुत सारे कोड वर्ड भी हैं, आप बहुत सारे बना सकते हैं, जैसे ये kark rekha का बना हुआ है, मित्र राजा गमछा पकड़, मी से मिजोरम, ती से त्रा से त्रिपुरा, रा से रा, राजा से आप राजस्थान को याद कर सकते हैं, गमछा से आप गुजरात याद कर सकते हैं, माँ से मध्य प्रदेश तथा छा से छत्तीसगढ़ और पकड़ से आप सिर्फ पश्चिम बंगाल याद कर सकते हैं। या कोडवर्ड की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप बस इसको ध्यानपूर्वक देखें। यह जो वीडियो है यह किस प्रकार से गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, मैंने जो मैप के डायग्राम के अनुसार बताया ना, पश्चिम से पूर्व की ओर, इसको ध्यान रखेंगे तो हमेशा याद रहेंगे। जी हाँ, इसके बाद हमने मानक समय की रेखा के लिए भी एक ट्रिक्स बनाई हुई है, उमा छत्तीस आऊँ, तो ऊ से उत्तर प्रदेश, माँ से मध्य प्रदेश, छा से छत्तीसगढ़ और आ से आंध्र प्रदेश और ऊ से उड़ीसा। इस प्रकार से यह पांच राज्यों से हमारी आईएसटी गुजरती है। जी हाँ, अब इसके बाद अवस्थी और विस्तार के बारे में हम पढ़ रहे थे। आप देखेंगे भारत जो है आठ अंश चार मिनट उत्तरी अक्षांश पर अवस्थित है। जो कन्याकुमारी है यह कहाँ पर अवस्थित है? आठ अंश। ये कई बार क्वेश्चन भी आया हुआ है कि दक्षिणतम बिंदु आइए हम इस पर चर्चा करेंगे। फिलहाल आप देखें आठ अंश चार मिनट उत्तरी अक्षांश यहाँ से प्रारंभ होता है और यह उत्तर में जो, जो उत्तरतम बिंदु है यहाँ पर अभी की इंदिरा कॉल है, अभी बात चर्चा करूंगा। यह जो है सैंतीस अंश छः उत्तरी अक्षांश तक विस्तृत है। इसी प्रकार से आप देखेंगे पश्चिम में गुजरात जो है यहाँ से अड़सठ अंश सात अंश पूर्वी देशांतर से संतानवे अंश दो पाँच पूर्वी देशांतर तक अवस्थित है। अब क्वेश्चन में देखिएगा हमेशा जो सिली मिस्टेक होता है ये पश्चिमी भाग में है गुजरात, तो यह जबकि लिखा हुआ है यहाँ पर पूर्वी देशांतर, इसको ध्यान रखेंगे। यह जो है वर्ल्ड लेवल पर ग्लोब की दृष्टि से पूर्वी देशांतर ही लिखा जाता है, ना कि गुजरात की दृष्टि से पश्चिमी देशांतर। जब भी क्वेश्चन आए तो क्या लगाना है आपको आंसर, अड़सठ अंश सात मिनट पूर्वी देशांतर पर अवस्थित है कौन, गुजरात। अब हम देख रहे थे कौन सा पूर्वी बिंदु है, पश्चिमी बिंदु है, उत्तर बिंदु है और दक्षिण बिंदु है। जी हाँ, पूर्वी बिंदु अगर देखा जाए पूर्वोत्तम जो पूर्व में अवस्थित है वो किबिथू, कहीं कहीं इसको बांगड़ू का नाम भी आता है। और पश्चिम में देखा जाए तो इसका नाम गौर माता, कहीं कहीं गहिर माता का नाम आता है, इसको भी आप याद कर सकते हैं। यह सरक्रीक विवाद आपने सुना होगा, चौबीस अंश देशा अक्षांशीय विवाद आपने सुना होगा पाकिस्तान के मध्य, यहीं पर अवस्थित है गौर माता। अब इसकी लंबाई अगर देखा जाए पश्चिम से पूर्व की ओर या पूर्व से पश्चिम की ओर 2933 किलोमीटर है। इसी प्रकार से अगर देखा जाए उत्तरतम बिंदु इंदिरा कॉल है और दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, कन्याकुमारी है। एक और एक पूछा जाता है यहाँ से कि उत्तर से दक्षिण की इसकी लंबाई कितनी है, तो जी हाँ 3214 किलोमीटर, इसको जरूर याद कर लें। एक क्वेश्चन और बनता है कि जो अंडा अंडमान निकोबार में है ये इसका अक्षांशीय विस्तार कितना है। जी हाँ, इसको बहुत अच्छे से याद कर ले, छः अंश पैंतालीस मिनट पर है। कहीं कहीं अक्षांशीय विस्तार आ जाता है आठ अंश चार मिनट भी लिखा रहता है और कहीं कहीं लिखा रहता है छः अंश पैंतालीस मिनट। तो अब जब भी आज ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप छः अंश पैंतालीस मिनट से ही भारत की स्थिति विस्तार को मानिएगा, क्योंकि जो भारतीय भारत का स्थिति विस्तार है वो अंडमान निकोबार तक भी विस्तार, और अंडमान निकोबार जो है छः अंश पैंतालीस मिनट पर अवस्थित है और यहीं पर अवस्थित है इंदिरा पॉइंट जो दक्षिणतम बिंदु है। कभी कभी पूछ लेता है भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, और दोनों एक साथ क्वेश्चन में और ये ऑप्शन हो कन्याकुमारी भी हो और इंदिरा पॉइंट हो, तो जी हाँ आप लगा लगाइएगा छः अंश पैंतालीस मिनट भी। यह जो है भूमध्य रेखा से आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूरी पर अवस्थित है। हम बात कर रहे थे भारत की बहुत भौगोलिक स्थिति एवं विस्तार की। अब आप देखेंगे इस पूरे स्थलीय सीमा की लंबाई, अर्थात जो स्थलीय भाग है, यह जलीय भाग की बात नहीं कर रहे हैं, केवल स्थलीय भाग की बात कर रहे हैं। जो स्थलीय भाग है यहां से लेकर ये पूरा उत्तर की ओर तक है, इसकी लंबाई जो है 15,200 किलोमीटर। एनसीईआरटी के अनुसार देखा जाए 15,106 किलोमीटर भी मिलता है, परंतु जनरली समानता जो क्वेश्चन आते हैं 15,200 किलोमीटर ही लिखा रहता है। तो जी हाँ, स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है, 15,200 किलोमीटर है। मुख्य भूमि जलीय सीमा की लंबाई कितनी है, इकसठ सौ किलोमीटर। जो मैं अभी बता रहा था, इस जो मुख्य भूमि है इसके अगर इसमें केवल इस मुख्य भूमि को जोड़ा जाए तो यहाँ तक की जो सीमा की लंबाई है वो इकसठ सौ किलोमीटर है। अगर इनको द्वीपों को मान लिया जाए, अंडमान निकोबार को मान लिया जाए और लक्षद्वीप को मान लिया जाए, तो इन दोनों को मिलाएंगे तो सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर है। सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर भी लिखा आता है, परंतु यह अगर राउंड फिगर में देखा जाए तो सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर पर अवस्थित है। अब हम देखते हैं तटवर्ती राज्य कौन कौन से हैं। इस पर भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं जनरली सभी एग्जामों में। आपने देखा भी होगा कि सर्वाधिक सीमा किससे जुड़ी हुई है। जी हाँ, सर्वाधिक सीमा अगर देखा जाए तो गुजरात से जुड़ी हुई है। इसके पश्चात अगर दूसरा देखा जाए तो सर्वाधिक सीमा है गुजरात के पश्चात आंध्र प्रदेश की, देन उसके पश्चात तमिलनाडु की, इसके बाद महाराष्ट्र की, इसके बाद केरल, उड़ीसा, कर्नाटक तथा पश्चिम बंगाल की सीमा आती है। तो यह क्वेश्चन भी पूछा जाता है, परंतु एक क्वेश्चन और बनता है, अगर कभी-कभी गुजरात और अंडमान निकोबार दोनों एक साथ दे दे, एक साथ दे दे तो इससे क्या होगा, इसकी सीमा ज़्यादा है। किसकी? अंडमान निकोबार का विस्तार बहुत अधिक है, इसका विस्तार लगभग एक हज़ार नौ सौ बासठ किलोमीटर है, जबकि गुजरात का मात्र एक हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर है। फलतः आपको अगर दोनों ऑप्शन आ जाए, अंडमान निकोबार और गुजरात आ जाए, तो आप आंसर लगाइएगा अंडमान निकोबार की सर्वाधिक जलीय सीमा से घिरा हुआ है। तत्पश्चात गुजरात का नाम आता है, इसके बाद आंध्र प्रदेश, जो मैंने सीक्वेंस बताया, इसके बाद आंध्र प्रदेश के बाद तमिलनाडु, तो इसको बहुत अच्छे से याद कर लीजिए, अंडमान निकोबार, गुजरात, गुजरात के बाद आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद तमिलनाडु। जी हाँ, यही सीक्वेंस अच्छे से याद करिएगा। इसके बाद केंद्र शासित प्रदेश को देखा जाए तो दमन दीव, लक्षद्वीप और पांडिचेरी भी सम्मिलित किया। इस प्रकार से हम देखें तो नौ राज्य और चार केंद्र शासित प्रदेश मिलाकर तटीय सीमा का निर्माण करते हैं। यह क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि भारत के कितने राज्य तटीय से लगे हुए हैं, तो नौ राज्य केंद्र और केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं? चार हैं। तो नौ राज्य और चार केंद्र शासित प्रदेश, इस प्रकार से तेरह राज्य टोटल जलीय सीमा से लगे हुए हैं। आइए एक और एक इस फैक्ट के अंतर्गत जलीय विस्तार के अंतर्गत देखा जाए तो हमारी एक प्रादेशिक समुद्री सीमा है। जी हाँ, प्रादेशिक समुद्री सीमा का अर्थात होता है तट से लगी हुई सीमा। यह बारह नॉटिकल मील मानी जाती है और एक नॉटिकल मील बराबर होता, होता है वन पॉइंट एट सिक्स किलोमीटर। जी हाँ, एक नॉटिकल मील बराबर कितना होता है? वन पॉइंट एट सिक्स। कंफ्यूज मत होइएगा, एक मील बराबर वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर तो होता ही है, वो मील की बात होती है। स्थलीय जब मील लंबाई होती है, लंबाई नापते हैं तो एक मील में कितना होता है? वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर। परंतु नॉटिकल मील की बात करें तो यह क्वेश्चन बहुत सारे लोग गलत, गलत, गलत भी करते हैं। इसमें निश्चित रूप से आप याद करें वन वन नॉटिकल मील बराबर होता है वन पॉइंट एट सिक्स किलोमीटर। जी हाँ, प्रादेशिक समुद्री सीमा जो है कितने नॉटिकल मील पर है? बारह नॉटिकल मील पर है। और उसके बाद एक जो सीमा एक और जो लगी हुई दिख रहे हैं आप इस मैप के माध्यम से, तो यह कितनी है? चौबीस नॉटिकल मील। जी हाँ, चौबीस नॉटिकल मील। इसके पश्चात आता है अनन्य आर्थिक क्षेत्र, अर्थात दो सौ नॉटिकल मील के अंतर्गत मानी जाती है। प्रादेशिक समुद्री सीमा, तटीय सीमा, दूसरा नॉटिकल जो बारह नॉटिकल मील में संलग्न सीमा चौबीस नॉटिकल मील, जिसमें वित्तीय अधिकार भी हैं भारत के, और अनन्य क्षेत्र आर्थिक क्षेत्र अगर दो देशों के मध्य क्षेत्र बहुत बड़ा है तो दो सौ नॉटिकल मील तक के भारत या विश्व का कोई भी अन्य देश जो देश हैं उनके देश में अगर समुद्री सीमा इतने नॉटिकल मील तक के विस्तार है तो वहाँ पर भी अपना कार्य कर सकता है।
अंतर्राष्ट्रीय सीमा, जी हाँ, अंतर्राष्ट्रीय सीमा की दृष्टि से देखा जाए भारत कहाँ पर विस्तृत है, कैसा है, तो सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा भारत की जो लगी हुई है वह लगी हुई बांग्लादेश से चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। यह पूछा भी गया है बहुत सारे एग्जामों में, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। दूसरा जो लगी हुई सीमा है वह चीन से लगी है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर। देन इसके बाद पाकिस्तान की है तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर। इसके पश्चात है नेपाल की एक हज़ार सात सौ इक्यावन है, म्यांमार की एक हज़ार छः सौ तैंतालीस है, तत्पश्चात भूटान की है छः सौ निन्यानवे किलोमीटर। इसके पश्चात सबसे कम सीमा, यह भी क्वेश्चन आजकल पूछा जाने लगा, सबसे कम सीमा किससे लगी हुई है? अफगानिस्तान से। जी हाँ, इसको भूले ना, यह सबसे कम सीमा किससे है? अफगानिस्तान से, एक सौ छह किलोमीटर। इसका हमने शॉर्ट ट्रिक्स भी बनाए हैं बचपन में, भुआ, जी हाँ, बा से बांग्लादेश, चा से चीन, पा से पाकिस्तान, ना से नेपाल, मा से म्यांमार, भू से भूटान याद कर लीजिएगा, और आ से अफगानिस्तान, सबसे कम सीमा वाला क्षेत्र अफगानिस्तान। इस प्रकार तो सबसे पहले डूरंड लाइन, डूरंड लाइन आप देख रहे हैं, डूरंड लाइन जो है अठारह सौ छियानवे में बनी थी। कब बनी थी? अठारह सौ छियानवे। और किसके बीच में बनी थी? भारत और अफगानिस्तान के बीच में बनी थी। वर्तमान में यह पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में अवस्थित है, अठारह सौ छियानवे, यह याद कर लीजिएगा। दूसरी लाइन है मैकमोहन रेखा। यह मैकमोहन रेखा कब बनी है? उन्नीस सौ चौदह में बनी हुई है। और मैक जैक आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, मैक जैक जिनके नाम होते हैं वो चीनियों के नाम होते हैं, तो इस प्रकार से आप इसको याद कर सकते हैं मैकमोहन रेखा उन्नीस सौ चौदह में। इस प्रकार से रेड क्लिफ अर्थात लाल आंखें, रेड मतलब लाल, लाल आंखें दिखाने वाला एकमात्र देश है और एक बहुत छोटा सा देश है, उत्तर प्रदेश से भी छोटा देश है और उसका नाम है पाकिस्तान। तो जी हाँ, रेड क्लिफ किसके साथ होगी? भारत और पाकिस्तान के मध्य। उन्नीस सौ सैंतालीस में इसका निर्माण किया गया था। इसके बाद जीरो लाइन आजकल पूछा जाने लगा, त्रिपुरा के साथ जुड़ी हुई है और त्रिपुरा भारत का अभिन्न अंग है। जी हाँ, तो बांग्लादेश और त्रिपुरा के मध्य कौन सी लाइन है? जीरो लाइन है। आइए इसमें एक फैक्ट और देखें कि इसको याद करने का तरीका दूरंद देश अर्थात दूर का देश किस है? दूरंद का देश कौन सा देश है? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मध्य डूरंड लाइन। आइए देखें कौन कौन से राज्य हैं इसके साथ जुड़े हुए पाकिस्तान के साथ। इसका कोड वर्ड है पंगू राजा। जी हाँ, पा से पंजाब, देन गु से गुजरात, रा से राजस्थान, जा से जे एंड के अर्थात जम्मू एंड कश्मीर। ये चार राज्य हैं जो पाकिस्तान से लगे हुए। ये पूछा भी जाता है, निम्नलिखित में से तीन ऑप्शन दिए रहते हैं, चौथा ऑप्शन कोई और भी दे सकता है, इसलिए इनको अच्छे से याद रखें। पंगू राजा, पंगू है पाकिस्तान, जी हाँ, इससे याद कर सकते हैं, और राजा अपने आप को कहता है तो पंगू राजा से याद कर सकते हैं। दूसरा आप, आप देख सकते हैं सुजा, कोडवर्ड है सुजा, किससे जुड़ा हुआ है? चीन से जुड़ा हुआ है सुजा। और ये एशिया का अजगर कहा जाने वाला चीन, जी हाँ, एशिया का अजगर कहा जाने वाला चीन हमेशा हर देश के साथ इससे सीमावर्ती विवाद है सुजा, तो हमेशा हर के किसको क्या करता है? सुजा देता है। तो S for Sikkim, H for Himal-, Himachal Pradesh, then U for Uttarakhand, J for J and K अर्थात जम्मू कश्मीर, ए फॉर अरुणाचल प्रदेश। इस प्रकार से यह पांच राज्यों से चीन से सीमा लगी हुई है। इसके पश्चात आप देख सकते हैं यह जो है कभी-कभी पूछ लेता है यह, यह म्यांमार से कौन-कौन सी सीमा से लगा हुआ है, तो इसका कोड है मामी आना।
मा से आ जाएगा मणिपुर, मी से मिजोरम, आ से अरुणाचल प्रदेश और ना से नागालैंड। जी हाँ, तो इसको आप ऐसे भी तरीके से याद कर सकते हैं। और अब आप एक और लास्ट और देखें, आजकल हमारा मित्र देश बन गया है कौन सा, बांग्लादेश। तो इसका कोड आप ऐसे याद कर सकते हैं। अब हम क्या हो गए हैं, मित्र हो गए, अब मैं मित्र हो गया हूं। तो आ से असम, बा से बंगाल, मा से मेघालय, मी से मिजोरम और त्रा, त्रा से त्रिपुरा। जी हाँ, तो इस प्रकार से आप इसको पांचों को याद कर सकते हैं। ये पांच राज्यों से किससे, बांग्लादेश से भी घिरा हुआ है, चार राज्यों से अपना म्यांमार जुड़ा हुआ है और पांच राज्यों से कौन जुड़ा हुआ है, यह चीन जुड़ा हुआ है, और चार राज्यों से कौन जुड़ा हुआ है, पाकिस्तान जुड़ा हुआ है।